हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में है वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करेंगे वीडियो को। लेकिन जो भी साथी चैनल पर नए हैं या पुराने व्यूवर्स हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप सभी लोगों को समय से नोटिफिकेशन मिलती रहे और सारी अपडेट आप सभी लोगों को मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
चलेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम आप आज जो है बात करने वाले हैं चक्षु पब्लिकेशन की बेस्ट बुक के बारे में, जो है सहायक अध्यापक एलटी ग्रेड SAMANYA ADHYAYAN की बुक। ये बुक जो है पूरी तरीके से रिवाइज्ड है और पूरी की पूरी जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग ये बुक है। इस बुक की जो प्राइस है वो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। आपको ये मार्केट में भी मिल जाएगी, ऑनलाइन भी आपको अगर लेना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दी गई है, आप इसको देख सकते हैं। SAMANYA ADHYAYAN की बुक है, पूरी तरीके से रिवाइज्ड है और सिलेबस के अकॉर्डिंग इस बुक को बताई गई है। आप इस बुक को परचेज कर लीजिए, इस बुक से आप अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको हल प्रश्न पत्र भी प्रीवियस ईयर दो हज़ार अठारह का देखने को मिल जाता है। हर एक चीज बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग है, आप इसको देख सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। चक्षु पब्लिकेशन की बुक आपको जो है मार्केट में दुकान पर भी ये मिल जाएगी। चक्षु पब्लिकेशन की जो है सब्जेक्ट वाइज बुक भी आती है, इस बुक्स को भी आप जो है मार्केट से या ऑनलाइन आप इसको परचेज कर सकते हैं। लिंक
सबसे पहली जो अपडेट है वो है बीएड प्रवेश परीक्षा 2022 को लेकर के। जैसा कि अभी एक दो दिन पहले भी इसके बारे में अपडेट आई थी और आज भी इसके बारे में एक अपडेट आई है। इसमें लिखा है 18 से भरे जाएंगे बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के आवेदन फॉर्म। पूरा कार्यक्रम घोषित किया गया है, इस कार्यक्रम को देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022-23 के आवेदन 18 अप्रैल से भरे जाएंगे। आवेदन प्रक्रिया 20 मई तक चलेगी। शासन की ओर से आवेदन प्रक्रिया का शेड्यूल रोहिलखंड विश्वविद्यालय को भेज दिया गया है। परीक्षा जुलाई के प्रथम सप्ताह में होगी। बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारियों को लेकर विश्वविद्यालय ने कोर वर्किंग ग्रुप का गठन कर दिया है। सबसे पहले तो ऐसे छात्र जो बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारी करने जा रहे हैं वो एक बार कमेंट में जरूर लिख दें कि आप लोग बीएड 2022 की तैयारी करने वाले हैं, ताकि इस चैनल पर भी जो है आप सभी लोगों को जल्द ही तैयारी भी कराई जाएगी। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इंफॉर्मेशन तो मिलेगी ही, साथ ही साथ जो सिलेबस है, जो आपका पाठ्यक्रम है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर तैयारी कराई जाएगी। किस प्रकार के प्रश्न आते हैं वो सारी चीजें यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिलेगा। जल्दी आप लोगों को इसका टाइम टेबल भी बता दिया जाएगा, क्लास कब से कब तक चलेगी, ठीक है। तो आप लोग इसको जो है सब्सक्राइब कर लें और जरूर बताएं कि आप बीएड की तैयारी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। चलिए, यहां पर लिखा है कि बीएड प्रवेश परीक्षा की तैयारियों को लेकर विश्वविद्यालय ने कोर वर्किंग ग्रुप का गठन कर दिया है। आज होने वाली बैठक में परीक्षा की तैयारियों से जुड़े कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाएंगे। इस वर्ष उत्तर प्रदेश बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2022 के आयोजन की जिम्मेदारी रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली की मिली है। बिल्कुल सही बात है और इसके बारे में पहले भी अपडेट मैंने किया है। हर बार लगभग दो से तीन बार जो हम लोग का UP बीएड का जो परीक्षा हुआ है वो लखनऊ विश्वविद्यालय करा रहा था, लेकिन अब की बार जो है रुहेलखंड विश्वविद्यालय को इसकी जिम्मेदारी दी गई है। शासन की ओर से बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन शुल्क सामान्य और ओबीसी के लिए एक हजार रुपये और एससी एसटी के लिए पाँच सौ रुपये रखा गया है। सामान्य ओबीसी के लिए सोलह सौ रुपये और एससी एसटी के लिए आठ सौ रुपये विलंब शुल्क जो है निर्धारित किया गया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आप लोगों का फॉर्म 18 अप्रैल को आ जाएगा, फिर हम इस चैनल के माध्यम से बताएंगे आपको किस हिसाब से तैयारी करनी है, क्या क्या पढ़ना है, क्योंकि बीएड प्रवेश परीक्षा का जो सिलेबस है वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, इसलिए ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़नी है इसमें। आपको इस चैनल के माध्यम से बताया जाएगा, वही वही चीज़ें पढ़नी है। गवर्नमेंट कॉलेज के लिए उतनी चीज़ें इनफ होंगी, ठीक है। बाकी इसको लेकर के मैं अलग से पूरी वीडियो बनाऊंगा तैयारियों को लेकर के, तो परेशान नहीं होना है, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए वहीं आ जाते हैं अगली अपडेट को लेकर के कि यूपी टेट 2021 का जो परिणाम है वो इसी सप्ताह आएगा, आपके न्यूज़पेपर में आज आया हुआ है। क्या है अपडेट देखते हैं। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा का परिणाम इसी सप्ताह घोषित होगा। बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह के कार्यभार ग्रहण करने के साथ ही परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय की ओर से प्रस्ताव भेजा जा चुका है। संशोधित उत्तर कुंजी और परिणाम इसी हफ्ते आने की उम्मीद है। 22 दिसंबर के शासनादेश के अनुसार 23 फरवरी को संशोधित उत्तर कुंजी और 25 फरवरी को परिणाम घोषित होना था। विधानसभा चुनाव के कारण परिणाम जारी नहीं हो सके थे। चुनाव के बाद शपथ ग्रहण और मंत्रिमंडल गठन में समय लग गया। सूत्रों के अनुसार परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय ने तैयारी पूरी कर ली है। शासन की अनुमति मिलने के बाद परिणाम जारी कर दिया जाएगा। तो प्रस्ताव भेज दिया गया है और सभी तैयार हैं। शिक्षा मंत्री जी ने भी कहा इसी हफ्ते हो जाएगा। पीएनपी ने जो प्रस्ताव भेज दिया, तो अब जो है आप लोगों का रिजल्ट जो है आ जाएगा। इंतजार जो आप लोग कर रहे थे अब वो इंतजार समाप्त हुआ है। प्रस्ताव भेज दिया गया है, शिक्षा मंत्री इच्छुक है देने को, तो प्रस्ताव पर मोहर लगेगी, उसकी 24 से 48 घंटे के अंदर आप लोगों का जो है रिजल्ट और संशोधित उत्तर कुंजी आ जाएगी। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं यूपी स्कॉलरशिप को लेकर के। आज जो है जिले में टीम आएगी। जिले के शिक्षण संस्थानों में छात्रवृत्ति घोटाले की जांच के लिए शासन की टीम सोमवार को प्रयागराज आएगी। टीम यहां सभी कॉलेजों में छात्रवृत्ति के दस्तावेजों की जांच करेगी और अपनी रिपोर्ट शासन को भेजेगी। छात्रवृत्ति वितरण में हुई गड़बड़ी की खबर आपके अपने अखबार हिंदुस्तान में 29 मार्च के अंक में प्रमुखता से प्रकाशित की गई थी। इसके बाद शासन ने मामले की गंभीरता देखते हुए तीन सदस्यीय जांच कमेटी गठित कर दी थी। मामले में दो ऑडिटर लखनऊ के लगाए गए, जबकि टीम के अध्यक्ष उप निदेशक समाज कल्याण विभाग मंजूश्री श्रीवास्तव बनाई गई हैं। टीम सोमवार को प्रयागराज आ जाएगी। प्रयागराज में तीन संस्थाओं की जांच करेगी और साथ ही आठ संस्थानों में वितरण की जांच करेगी। जांच के बाद टीम अपनी रिपोर्ट शासन को भेजेगी, जिस पर आगे की कार्रवाई शासन सुनिश्चित करेगा। तो आप देख सकते हैं प्रयागराज में भी 70 लाख का घोटाला हुआ है, लखनऊ में भी 90 लाख का घोटाला हुआ है। तो दोनों जगहों पर टीम जो है जाएंगी और वहां पर देखेंगे कितना घोटाला हुआ है और ऐसे में जो भी निर्णय होगा वो शासन लेगा बाद में। चलिए वहीं पर आते हैं अगली अपडेट, यानी कि टीटी की तर्ज पर अब यूपी में होगा एमटीटी। क्या है अपडेट देखते हैं। आज के न्यूज़पेपर में ये अपडेट भी है कि उत्तर प्रदेश में अब सरकारी शिक्षक भर्ती के लिए आयोजित होने वाली टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट की तर्ज पर मदरसा टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट आयोजित होगा। प्रदेश सरकारी मान्यता प्राप्त व अनुदानित मदरसों में अब मदरसा प्रबंधक सीधे अपने स्तर पर रिक्त पदों पर शिक्षकों की भर्ती नहीं कर पाएगी। हिंदुस्तान से बातचीत में मदरसा बोर्ड के चेयरमैन डॉक्टर इफ्तिखार जावेद ने यह जानकारी दी है। इन खाली पदों के लिए पहले उत्तर प्रदेश मदरसा शिक्षा बोर्ड आवेदन आमंत्रित करेगा, उसके बाद चयनित अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा आयोजित करवाएगा। इस लिखित परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का साक्षात्कार आदि की प्रक्रिया मदरसा प्रबंधन पूरी करने का नियुक्त जो है पूरी करेगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो आपका टीटी होता था उसी प्रकार से अब मदरसा टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट भी करवाया जाएगा, इसको लेकर के आवेदन भी निकाले जाएंगे, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में कुल मदरसे की बात यहाँ करें तो कुल मदरसा सोलह हजार पाँच सौ तेरह है, प्राइमरी स्तर के मदरसे नौ हजार छह सौ उन्नीस हैं, जूनियर स्तर के तीन हजार सात सौ बयालीस हैं, आलिया स्तर के मदरसे बाईस सौ उनतीस हैं, उच्च आलिया स्तर के नौ सौ तेईस हैं और कुल अनुमानित मदरसे पाँच सौ अड़तीस हैं, यहाँ पर बता दिया गया है। और नौ हजार तीन सौ नौ शिक्षकों के कुल स्वीकृति पद हैं, सात सौ शिक्षकों के करीब रिक्त पद शिक्षकों के हैं। तो ये सारी चीजें यहाँ पर होने वाली हैं। और एक बड़ी अपडेट है जो भी मदरसा वाले जो छात्र हैं, मदरसा वाले जो शिक्षक हैं, उन सभी लोगों के लिए। चलिए वहीं पर हम बात करते हैं अगली अपडेट, असिस्टेंट प्रोफेसर के सोलह सौ पदों पर संकट, जनशक्ति निर्धारण में छात्रों की संख्या कम होने से पदों की संख्या प्रभावित। प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर के तकरीबन सोलह सौ पदों पर संकट मंडरा रहा है और भर्ती फंस गई है। जनशक्ति निर्धारण के तहत इन पदों पर भर्ती की संस्तुति नहीं की गई है। कॉलेजों में छात्रों की संख्या कम होने के कारण असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों की संख्या भी प्रभावित हो रही है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने शासन से पूछा है कि इन पदों को समाप्त करना है या भर्ती होनी है। शासन की ओर से अब तक कोई जवाब नहीं दिया गया है। स्थिति स्पष्ट होने तक इन सोलह सौ पदों पर भर्ती प्रक्रिया जो है फंसी रहेगी, ठीक है, क्योंकि वहां पर छात्र कम है इसलिए वहां पर इनकी जो असिस्टेंट प्रोफेसर की जो भर्ती है वो प्रभावित हो रही है। शासन से तो पूछ लिया गया कि क्या इनकी भर्ती होगी या इन लोगों को हटाया जाएगा। हालांकि यहां पर अभी तक शासन ने कोई अपना जवाब नहीं दिया है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने अशासकीय महाविद्यालय से रिक्त पदों की सूचना मांगी थी। सभी जिलों के तकरीबन दो हज़ार पद रिक्त होने की सूचना मिली थी, लेकिन इस बीच शासन से जनशक्ति निर्धारण की व्यवस्था लागू कर दी है। इसके तहत कॉलेजों में छात्र शिक्षक अनुपात के आधार पर पदों की संख्या तय करनी है। जनशक्ति निर्धारण के तहत पदों की गणना शुरू की गई तो तकरीबन सोलह सौ पद ऐसे थे जिन पर भर्ती की जरूरत नहीं थी। कॉलेजों में छात्र संख्या अनुपात में ये पद कम हो गए। असिस्टेंट प्रोफेसर की नई भर्ती में इन पदों को शामिल किया जाएगा या नहीं, इस पर निर्णय होना बाकी है या शासन को तय करना है कि इन पदों का इन पदों को समाप्त किया जाए या भर्ती की जाए। उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों का कहना है कि कानपुर नगर समेत कुछ जिलों में सभी, तो आप यहां पर देख सकते हैं, यहां पर थोड़ी सी यही है कि छात्रों की संख्या थोड़ी कम है। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपको पढ़ना है तो, ठीक है, आप पढ़ लीजिए। और यही चीज पूछा गया कि भाई जो अधियाचन गया उसमें तो सोलह सौ पद जोड़े गए हैं, लेकिन वहां पर जो शिक्षक छात्र अनुपात से जो छात्र हैं वो काफी ज्यादा कम है, तो क्या इन सोलह सौ पदों को जोड़ा जाए या इनको हटाया जाए, इसको लेकर के शासन से मांगी गई है अनुमति। अब देखना यह होगा क्या अपडेट आती है। वहीं पर छह लाख पदों पर भर्ती को जारी हो समयबद्ध कार्यक्रम। यहाँ पर कल छात्र कुछ गए थे, उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से आप सौ दिन में दस हजार रोजगार के लिए कार्यक्रम घोषित कर रहे हैं, उसी प्रकार से आप 100 दिन में या आप एक कार्यक्रम घोषित करिए जिसमें 6 लाख पद हों और आप उसको समयबद्ध तरीके से करिए। प्रतियोगी छात्र चाहते हैं कि प्रदेश सरकार ने जिस तरह से 100 दिनों में 10,000 सरकारी नौकरी देने का दावा किया है, उसी तरह प्रदेश के विभिन्न विभागों में रिक्त पदे तकरीबन 6 लाख पदों पर भर्ती के लिए समयबद्ध कार्यक्रम जारी किया जाए। प्रतियोगियों ने युवा मंच के बैनर तले मुख्यमंत्री को पत्र ट्वीट कर यह मांग की है। उनका तर्क है कि भर्तियों का समयबद्ध कार्यक्रम जारी होने से परीक्षा की तैयारी बेहतर ढंग से की जा सकेगी। प्रतियोगी छात्रों ने ट्वीट में कहा कि सरकार में पिछले कार्यकाल में ही अधिकांश विभागों के रिक्त पदों का ब्यौरा शासन को प्राप्त हो चुका है। यहां तक कि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एवं पुलिस एवं प्रोन्नति भर्ती बोर्ड के पास इन रिक्त पदों का अधियाचन भी प्रेषित किया जा चुका है। छात्रों का कहना है कि यूनेस्को की रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ बेसिक शिक्षा विभाग में ही तीन दशमलव तीन लाख पद रिक्त हैं। प्रतियोगी छात्रों का कहना है कि सभी रिक्त पदों पर भर्ती के लिए समयबद्ध कार्यक्रम जारी होने से प्रतियोगी छात्रों को काफी सहूलियत होगी। प्रतियोगी छात्र एक साथ कई भर्ती परीक्षाओं की तैयारी करते हैं और उसका सबका सिलेबस अलग अलग होता है। समयबद्ध कार्यक्रम जारी होने से छात्रों को परीक्षा की तैयारी करने में सहूलियत होगी। युवा मंच के अध्यक्ष अनिल सिंह एवं संयोजक राजेश सचान का कहना है कि 17 दिसंबर 2020 को बेरोजगार दिवस पर युवाओं के आंदोलन के बाद मुख्यमंत्री ने छह महीने में सभी रिक्त पदों पर भर्ती की घोषणा की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आप यहां पर चीजें देख सकते हैं। अब आते हैं अगली अपडेट को लेकर के। चयन बोर्ड tgt pgt के एक सौ बयासी चयनितों का समायोजन। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी एवं प्रवक्ता पीजीटी में चयनित एक सौ बयासी शिक्षकों को प्रदेश के विभिन्न सहायक प्राथमिक माध्यमिक विद्यालयों में समायोजित कर दिया है। इनकी लिस्ट चयन बोर्ड की वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। हालांकि अब अभी भी 155 चयनित शिक्षकों को समायोजन का इंतजार है। चयन बोर्ड से चयनित इन शिक्षकों को विभिन्न कारणों से ज्वाइनिंग नहीं मिल सकी। रविवार को समायोजन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद अब इन शिक्षकों को आवंटित कर दिया गया है। तो ये एक अच्छी अपडेट है कि इसमें से एक सौ बयासी लोगों को समायोजित कर दिया गया और 155 लोगों को अभी भी इंतजार है, इनको भी जो है जल्द समायोजित किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सचिव नवल किशोर के अनुसार आवंटित संस्था में पद रिक्त न होने के कारण चयनित शिक्षकों का कार्यभार ग्रहण नहीं कराया जा सका था। संबंधित जिला विद्यालय निरीक्षकों के कुल 114 शिक्षकों को उसी जिले के दूसरे स्कूलों में समायोजित करने का प्रस्ताव भेजा था। वहीं अड़सठ ऐसे शिक्षक थे जिन्हें आवंटित संस्था में पद रिक्त न होने के कारण कार्यभार ग्रहण नहीं कराया जा सका था। जनपद में रिक्त उपलब्ध न होने के कारण संबंधित जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा शिक्षकों के समायोजन के लिए संस्था प्रस्तावित नहीं की गई थी। ऐसे अभ्यर्थियों का समायोजन वर्ष 2021-22 में ऑनलाइन अधिसूचित रिक्तियों के सापेक्ष बोर्ड की ओर से वस्तुनिष्ठ मानक निर्धारित करते हुए किया गया है। इसके बाद भी तकरीबन 155 शिक्षकों का संयोजन होना बाकी है, समायोजन होना बाकी है, तो इन लोगों को भी जल्द ही करवा दिया जाएगा। और वहीं पर कल पेपर हुआ एसीएफ और आरएफओ मेंस में, जिसमें सत्तावन प्रतिशत जो है अभ्यर्थी शामिल हुए। तो ये सारी आज की अपडेट है। अगर वीडियो आपको पसंद आई है, डेली की मॉर्निंग अपडेट आपको अच्छी लगती है, आपको इस चैनल की दी गई सारी अपडेट अच्छी लगती है, तो वीडियो को लाइक करने में और शेयर करने में क्या जाता है, एक मिनट का समय निकाल दीजिए, अपने जितने भी साथी हैं उन लोगों को वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।